हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए साइकोलॉजी के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं, जो कि ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी उपयोगी है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। कि ये objective based questions हैं, इसमें इसके फोर ऑप्शंस दे रखे हैं और आंसर भी शो हो रखा है। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, कौन सा है? मीन्स बच्चा तर्क के रूप में, यानी तार्किक रूप से वस्तुओं घटनाओं के बीच में क्या करता है, वो चिंतन करता है। तो इस वह कौन सा है, इसका ऑप्शंस देखते हैं। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, बी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, सी संवेदी प्रेरक अवस्था, डी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तु घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है तो वो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर टू, मन का मानचित्रण संबंधित है। ए साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, बी बोध बढ़ाने की तकनीक से, सी मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, डी मन का चित्र बनाने से। तो जो मन का मानचित्रण होता है वो मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर थ्री, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है। यानी कि प्राथमिक स्तर पर हम विद्यार्थी की जो सीखने संबंधी समस्या हैं उनको किस तरीके से कर सकते हैं। तो ऑप्शंस देखते हैं। महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना, बी सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग करना, सी कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना, डी अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। यानी बच्चे की जो कैपेसिटी, जो योग्यता है, जो क्षमता है, उसके अकॉर्डिंग शिक्षा पद्धति का प्रयोग करना प्राथमिक स्तर पर चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबद्ध नहीं है? ए संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, बी शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, सी सानिध्य की आवश्यकता और डी सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता।
तो बच्चे की जो सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है जिस चीज़ का, वो है। देखिए, संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता से संबंधित होता है बच्चा, सानिध्य की भी आवश्यकता से होती है, सामाजिक अनुमोदना सराहना की भी आवश्यकता होती है। क्या संबंधित नहीं है तो वो है बी, यानी शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, ये बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबद्ध नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट, वह कौन सा कथन है जहाँ बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? ए विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण, बी खेल का मैदान, सी सभागार और डी घर। तो बच्चे को संज्ञानात्मक विकास जो है उसका बेहतर तरीके से अगर हम इस परिभाषित कर सकते हैं तो विद्यालय और कक्षा पर्यावरण में किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा ए विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ए। नेक्स्ट, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय जाता है ए पेवलोव, बी पियाजे, सी स्किनर और डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, ये पियाजे ने कहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट, शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली किसकी ओर संकेत करती है? ए विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं, बी मूल्यांकन प्रक्रिया, सी शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु और डी कक्षा में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री। तो शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली जो है वो विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं की ओर संकेत करती है। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर होगा ए। नेक्स्ट, निम्न में से किसने कहा है कि शिशु अपने एवं संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है? Crow and Crow, B John Dewey, C Gesell और डी स्ट्रैंग। तो जो स्ट्रैंग ने की डेफिनेशन है, ये कोटेशन जो है वो स्ट्रैंग की है कि शिशु अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? ए निरंतरता का सिद्धांत, बी अंतःसंबंध का सिद्धांत, सी अंतःक्रिया का सिद्धांत, डी एकीकरण का सिद्धांत। तो विकास कभी न समाप्त होने वाली जो प्रक्रिया है वो निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित है, यानी क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? यानी बच्चा अपने समान समूह जो होता है उसका सदस्य बन जाता है किस अवस्था में? तो ए प्रौढ़ावस्था, बी किशोरावस्था, सी बाल्यावस्था और डी पूर्व बाल्यावस्था। तो जो है बच्चे जो हैं अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं, वो किशोरावस्था में हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा बी।
नेक्स्ट, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई। यानी कि बच्चों के जो बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाएँ दी हैं वो किसने दी हैं? ए एरिक्सन द्वारा, बी पियाजे द्वारा, सी स्किनर द्वारा, डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान पियाजे द्वारा दी गई। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है कहा जाता है। ए संवेदन प्रणोद अवस्था, बी मूर्त क्रियात्मक अवस्था, सी पूर्व क्रियात्मक अवस्था, डी औपचारिक क्रियात्मक अवस्था। तो जब बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है तो वो मूर्त क्रियात्मक अवस्था कहलाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट, विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना क्यों उचित है? ए, यह शिक्षकों के लिए काम आसान करेगा, बी, ये सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करेगा, सी, ये समय बिताने में सहायक होगा और डी, ये उन्हें शारीरिक रूप से सशक्त बनाएगा। तो विद्यार्थी को विद्यालय में क्यों खेलना चाहिए, क्यों उचित है? तो यह सहयोग और शारीरिक संतुलन का विकास करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट, परिवार एक साधन है अनौपचारिक साधन का, बी दूरस्थ शिक्षा का, सी गैर औपचारिक शिक्षा का और डी औपचारिक शिक्षा का। तो परिवार जो है वो बच्चे की प्राथमिक पाठशाला कही जाती है और ये अनौपचारिक शिक्षा का एक साधन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर होगा ए। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है। ए महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, बी उन्हें अच्छी कहानी सुनाकर, सी आदर्श रूप से बर्ताव कर, डी अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर। तो एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को इस आदर्श रूप से बर्ताव करके विकसित कर सकता है। यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर होगा सी। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.